हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं अभय कुमार शुक्ला, railway एम्प्लॉई, आप सभी का अपने चैनल STUDENT FEVER में स्वागत करता हूं। जैसा कि अभी जो वीडियो है यह लाइव सेशन आपको दिखाया जाएगा, इसमें कैसे रनिंग हुआ था हम लोग का और कैसे उसमें हमने रनिंग कैसे किया, उसके बाद से वो जो 35 केजी वेट उठाना था वह कैसे उठाएगा। तो आप कंप्लीट वीडियो देखिए, आपको पूरा ऑथेंटिक डाटा मिलेगा। अभी तो वो भी वीडियो बना दे रहा है जो कि ऑलरेडी रनिंग भी नहीं किया था, उसका भी वीडियो आपको देखने का मिलेगा। तो लेकिन यहाँ पे आपको ऑथेंटिक मिलेगा, जिसमें मैं यह भी बताया हूँ कि हमने कैसे, मैं कैसे तीन मिनट इकतालीस सेकंड के अंदर में रनिंग किया था। और उस समय मेरा रनिंग उतना स्ट्रॉन्ग नहीं था, 2019 में रनिंग हुआ था, बट फिर भी मैंने रनिंग में तीन इकतालीस में ही पास किया। और मेरे बैच में कितने बच्चे डिस्क्वालीफाई हुए, बहुत कम बच्चे डिस्क्वालीफाई हुए थे। आप देखिएगा, आपको सब कुछ ऑथेंटिक डाटा मिलेगा। तो शुरू से लास्ट तक बने रहिए, आपको पूरा ऑथेंटिक मिलेगा। और क्या कैसा है 35 किलो का वेट उठाना कितना आसान है, सब आपको देखकर एकदम आसान लगेगा। आइए मिलते हैं वीडियो में बिना लेट किए हुए और एक ऑथेंटिक वीडियो के साथ मिलते हैं। Okay continue. उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए अगर वीडियो अच्छा लगे, आपका एक एक सपोर्ट सही लगता है, उससे क्या होगा कि जो ऑथेंटिक है वो आपके पास पहुंचाएंगे कि हमने कैसे जॉब किया और कैसे जॉब कर रहे हैं, या कैसे आप, आपको और चीज़ यहाँ पे क्या वर्क है, कैसा है, वो सभी बताया जाएगा। तो उससे क्या होता है कि एक सपोर्ट मिलता है अगर आपका एक एक लाइक।
हाँ, तो जैसा देख सकते हैं आप कि अभी यहाँ पे रनिंग स्टार्ट होने वाला है। अब जैसे ही रनिंग स्टार्ट होगा, एक फ़िक्स अमाउंट में जैसे 40 बच्चे को एक साथ बुलाया जाता है, तो इस तरह से 40 बच्चे एक साथ चलेंगे और उनको लाइन में लगाया जाएगा। उसके बाद सभी को पहले बैठा के, तीन रो बनाया था, चार रो, जिसमें सभी को बैठाया गया और बैठाने के बाद सभी के पैर में चिप्स बांधा गया, ठीक है, और चिप्स लगा दिया गया पैर में ताकि वो रीडिंग करता है और आपको ये टाइम का लोचा नहीं रहेगा कि आपका समय कितना। उसमें क्या होता है, इसमें फ़ायदा हम लोग को यही हुआ कि अगर आप माइक्रो सेकंड से भी छटते हैं तो आप हट सकते हैं। यानी वैसे बच्चे जो कि अगर तीन तैंतालीस में दौड़े हैं तो ये भी पता लगता था तीन तैंतालीस से माइक्रो सेकंड कितने माइक्रो सेकंड में दौड़े हैं। कोई कोई तो ऐसा था जो टेन माइक्रो सेकंड से छटा हुआ था। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि अभी वो लोग चले गए उधर लेने के लिए चिप्स। और यहाँ पे देखिए, यहाँ बोरी उठा करके बस यहीं सौ मीटर की दूरी जाना रहता था, यहाँ से उठाकर और वहाँ ले जाकर रख देना था, बीच में कहीं गिराना नहीं। देखिए कितना आसान है, एक टेबल दिया गया है, इसके ऊपर ऑलरेडी वह पैंतीस के जी रखा हुआ है। मेरे अनुसार से अगर यह टफ तब होता जब यह नीचे रखा जाता, ऐसे में था। देखिए ये जो भाई बंदा जा रहा है जो सबसे पीछे, ये हड़बड़ा गया है, ऐसे नहीं करना है, एकदम आराम से उठाइए, सफिशियंट टाइम रहता है एक मिनट आपके पास जाने के लिए। अब यहाँ पे देखिए सभी किसी का रनिंग स्टार्ट होने वाला है, तो जैसे यहाँ पे एक व्हिसिल बजाता था और सबको बोलता था गो, कोई ज़रूरत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है अगर आप पीछे लगे हैं या आगे लगे हैं, उसे कोई मतलब नहीं है, आपको बस घबराना नहीं है। और चारों तरफ लोग खड़े थे ऐसे ही। अब सभी स्टेडियम का अलग-अलग नियम था, कहीं चार राउंड था, कहीं तीन राउंड था, मेरे में चार राउंड था, मैं चार राउंड दौड़ा था, कहीं पाँच राउंड दौड़ाता था, छोटा फील्ड यहाँ पे था। लेकिन आप जो भी हो, एक किलोमीटर आपको रनिंग करना है।
तो बिल्कुल भी स्ट्रेस ना लें, एकदम फ्री माइंड होकर आप जाइए। मेरे तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक रहेगा। और बस घबराना नहीं है, किसी भी व्यक्ति को थोड़ा भी कभी नहीं घबराना है कि क्या आएगा, कितना मेरा तो नहीं हो रहा है रनिंग। भाई मैं यह बता रहा हूँ कि लगभग सारे बच्चे पास होते हैं इसमें, ठीक है। तो आपको यह सब नहीं लेना है कि मेरा कितना जाएगा कितना नहीं जाएगा। तो आप एकदम फिक्स रहिए कि आपका श्योर है कि होगा और एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ जाइए। और सबसे आसान हमको लगा यह पैंतीस के जी उठाना। देखिएगा इसमें कोई फेल नहीं होता है रनिंग में। वही बच्चे, मैं शुरू में भी बताया था एक वीडियो में कि रनिंग वीडियो में वैसे ही बच्चे फेल हुए जिनका बहुत ही हेवी वेट था या जो कभी रनिंग नहीं किए थे, बाकी बहुत कम ना के बराबर फेल होते थे। हाँ, अब मान लीजिए कि चालीस में से देखिए जैसे कि रनिंग स्टार्ट हो गया, अब यहाँ से सभी बच्चे चल रहे हैं, अपना रनिंग शुरू करेंगे और सभी अपना अपना लैप खुद काउंट करते हैं कि कौन कितने देर में। तो देखिए आपको सामने वाला आगे वाला कितना आगे गया इससे मतलब नहीं रखना है। भाई मैं आप सभी को यहीं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस के तौर पे मैं सजेशन दूंगा कि जैसे देखिए ये लड़का बहुत आगे दौड़ रहा है, हो सकता है कि यह लड़का अपना स्पीड इसका यहीं हो। बहुत लोग आपको बोलेंगे अरे ये तो अब पिछड़ जाएगा। भाई कभी फील्ड में उतरो, हम लोग भी रनिंग किए, मैं ऑलरेडी दरोगा का भी रनिंग किया हूँ, इस बार दो बार मैं दरोगा का फिजिकल भी निकाला हूँ, बिहार दरोगा का भी और यूपी दरोगा का भी। आप कभी भी सभी रनिंग में मैं यही देखा कि रनिंग में आप कभी भी सामने वाले से मत सोचिए कि वो आगे दौड़ रहा है तो मैं उसके पीछे दौड़ूंगा। आप अपने रनिंग पे भरोसा रखिए, आपका ज़रूर होगा। अब देखिए जैसे ये लड़का पीछे कितना मस्ती में दौड़ रहा है, उससे कोई मतलब नहीं, इसको सभी पास होंगे। तो इस, इस प्रकार से आप सभी को दूसरे का कॉपी नहीं करना है, आप अपने स्पीड को बनाए रखें और ये नहीं कि उसको गिराने के चक्कर में या उसके पीछा करने के चक्कर में खुद ही इंजर्ड हो जाएं, ऐसा भी काम नहीं करना है। तो चलिए आप सभी को यह लाइव दिखाएं। आप सभी को अगर यह वीडियो ठीक लगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और देखिए आपका एक एक लाइक सपोर्ट करेगा। तो ऐसे ही सेम रनिंग होगा सभी जगह, कोई भी फील्ड हो, आपको एक बाउंड्री घेर दिया जाएगा और उसी में ऐसे सफिशियंट जगह भी होता है, कोई दिक्कत नहीं होता है और कोई प्रेशर नहीं है, आप खूब आराम से दौड़िए। चलिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।